संसार के अत्यधिक मनुष्यों को यह समझाना ही कठिन है कि उनके विचार ही उनके सुख दुख के कारण है। मनुष्य मात्र में अपने आप पर विवेचना करने की शक्ति का अभाव होता है। हम सभी बहिर्मुखी हैं। हम अपने कष्टों का कारण दूसरों को मानने में संतोष पाते हैं, अपने दोषों को दूसरे में देखते हैं। जिस अवांछनीय घटना की जड़ हमारे विचार में ही है, उसे हम दूसरों में देखते हैं। इस प्रकार की मानसिक प्रवृत्ति को दोषारोपण की प्रवृत्ति कहते हैं अथवा प्रोजेक्शन कहते हैं। वही मनुष्य बुरे विचारों के निरोध में समर्थ होता है, जो अपने आप के विषय में सदा चिंतन करता है, जो परोक्ष रूप से यह भी जानता है कि मनुष्य का मन ही दुख और दुखों का कारण है। ऐसे ही मनुष्य में भले और बुरे विचारों के पहचानने की शक्ति उत्पन्न होती है। किसी भी ऐसे विचार को बुरा विचार कहना चाहिए जो आत्मा को दुख देता है, उसको भ्रम में डालता है। बीमारी के विचारों और असफलता के विचारों को सभी बुरा कहेंगे, यह प्रत्यक्ष ही है कि इन विचारों से मन को दुख होता है और, और अनहोनी घटना होके रहती है। किंतु इस बात को भी मानने के लिए कम लोग तैयार होते हैं कि शत्रुता के विचार, दूसरों को क्षति पहुंचाने के विचार भी बुरे विचार हैं। ये विचार भी उसी प्रकार हमारी आत्मा का बल कम कर देते हैं जिस प्रकार की असफलता और बीमारी के विचार आत्मा का बल कम कर देते हैं।